सबको मेरा नमस्कार। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों के YouTube short fund से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी के जवाब देने वाला हूं। प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना और पूरा एंड तक देख लेना ताकि इस पे वॉच टाइम आ जाए, एंगेजमेंट अच्छा हो और उन लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाए जिनको कि ये सारे क्वेश्चंस पूछने हैं या आप लोगों ने जो पूछे हैं तो आपको भी जवाब मिल जाएगा और बाकी सभी लोगों तक भी ये वीडियो पहुंच जाएगा। तो प्लीज लाइक कर देना और वीडियो को एंड तक जरूर देख लेना। इसमें मैं काफी सारे ऐसे क्वेश्चन कवर करने वाला हूँ जो आप ही के पिछले दो वीडियोज के ऊपर कमेंट्स आए हैं, तो आपका भी कमेंट इसमें जरूर आ गया होगा। प्लीज वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहना। इसमें बहुत सारे, जैसे कि मैं थोड़ा आपको हिंट देता हूं, जैसे कि काइनमास्टर लोगो यूज कर सकते हैं shorts फंड्स के लिए शॉर्ट वीडियोस में या नहीं, गेमिंग चैनल जो है उन Gaming Shorts videos को मोनेटाइज कर पाएंगे या शॉर्ट्स के लिए वो एलिजिबल होंगे या नहीं, एडसेंस कैसे क्रिएट करें या पिक्सल बे या पिक्सा बे के जो फ्री वाले वीडियोज होते हैं उनको यूज कर सकते हैं क्या शॉर्ट्स के लिए। और भी बहुत सारे ऐसे मेरे शॉर्ट वीडियोज वायरल हो चुके हैं ऑलरेडी, उन पर काफ़ी अच्छे खासे व्यूज आए हुए हैं, क्या मैं उनको मोनेटाइज कर सकता हूँ या उनका हमारे को जो है shorts fund मिलेगा। तो ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चंस है यहाँ पे मेरे पास में। इन सारे क्वेश्चंस के मैं आप लोगों को एक एक करके जवाब देने वाला हूँ। स्पेशली एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा गया था कि किस किस कंट्री में ये अवेलेबल है। नेपाल से एक बंदे का कमेंट आया था, एक क्या मतलब बहुत सारे कमेंट आए थे नेपाल से, दो तीन कमेंट आए थे कि नेपाल में ये अवेलेबल नहीं है फिलहाल, तो कौन कौन से कंट्री के लिए है, कौन कौन से कंट्री के लिए अवेलेबल नहीं है। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए भी, मेरा भी आप लोगों को बताना फर्ज बनता है। तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहना ताकि आप लोगों को आपके सारे सवालों के जवाब मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। अब यहाँ पे मैं सबसे पहला सवाल कवर करता हूँ, इसको अपन कंसिडर करेंगे YouTube shorts fund related Q and A, ठीक है। तो आप इसे क्यू एन ए समझ सकते हैं इस वीडियो को। और आप लोगों के सारे जो क्वेश्चन है ये जो मैं कवर कर रहा हूँ ये मैंने डिस्क्रिप्शन में टाइम स्टैम्प के साथ में दे दिया हूँ, तो आप जंप करना चाहते हैं तो जंप भी कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आप पढ़ सकते हैं कौन से टाइम पे आपका कमेंट है, कौन से टाइम पे आपका सवाल है, वहीं पे आप जाकर के देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो सवाल है पूछा गया है वो है YouTube short fund के लिए कितने व्यूज चाहिए, जो कि मोस्ट व्यूड क्वेश्चन है। ये जो है पिछले मैं दो वीडियोस में कवर कर चुका हूं। अगर आप लोगों ने ये वीडियो नहीं देखा है ये वाला तो देख लो, इसके अंदर मैंने डिटेल में बताया है कि YouTube short fund के लिए कितने व्यूज चाहिए, ये मैंने इस वीडियो डिटेल में बताया है। डिस्क्रिप्शन में आई बटन में लिंक मिल जाएगा, पर फिर भी मैं एक बार बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, कोई स्पेसिफिक क्राइटेरिया नहीं है, कोई स्पेसिफिक थ्रेशोल्ड नहीं है कि आपको इतने व्यूज आएंगे तभी जो है आपको पैसा मिलेगा या फिर आपको इस जगह पे आकर के जो है ये YouTube short fund जो है मिल जाएगा। इसका कोई थ्रेशोल्ड नहीं है, कोई क्राइटेरिया नहीं है, कुछ पता नहीं है। आपको सिर्फ अपना ओरिजिनल शॉर्ट कंटेंट बनाते रहना है और यूट्यूब को लगेगा अच्छे खासा एंगेजमेंट, अच्छा खासा व्यूज, अच्छा खासा परफॉर्मेंस आपके वीडियो पे आ रहा होगा तो आपको जो है shorts fund का बोनस या shorts fund का जो वो मेल है वो आ जाएगा। पहला सवाल ये हो गया। ज्यादा जानकारी के लिए डिटेल में ये वाला वीडियो देख लो, आप लोगों को सब कुछ पता चल जाएगा। दूसरा सवाल यहाँ पे जो सबसे ज्यादा पूछा गया है वो है YouTube short fund पाने के लिए Kinemaster logo, power director logo allowed है या नहीं। मतलब जो काइनमास्टर लोगो है, कई बार जो अपन प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेते हैं काइनमास्टर या पावर डायरेक्टर, उसमें आपका जो है लोगो आता है, यानी कि वाटरमार्क आता है, तो विस उससे अपन एडिट करेंगे या वो जो वाटरमार्क रहेगा वो वाटरमार्क वहाँ पे अलाउड होगा या नहीं। तो दोस्तों देखिए, इन्होंने साफ साफ वहाँ पे पॉलिसीज में कहा है कि हम सोशल मीडिया के जो वीडियोज़ है और उनके जो लोगो है ना वो अलाउ नहीं करेंगे। काइन मास्टर पावर डायरेक्टर खुद एक वीडियो एडिटिंग एप्लीकेशन है, उसका अगर लोगो आ भी रहा है, वाटरमार्क आ भी रहा है, तो मेरे हिसाब से बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। और उन्होंने खुद ही इस चीज़ को मेंशन किया है, देखो मैं अगेन आप लोगों को दिखा देता हूँ, उन्होंने खुद इस चीज़ को मेंशन किया है कि channels uploading videos with watermark और logo from third party social media platforms, third party social media platforms. अब काइन मास्टर या पावर डायरेक्टर ये कोई सोशल मीडिया नहीं है, ये सिर्फ एप्लीकेशन है और वीडियो एडिटिंग एप्लीकेशन है, तो इनको अलाउ किया जाएगा, डोंट वरी अबाउट that. अगले सवाल की तरफ मूव ऑन करते हैं। अगला जो सवाल पूछा गया है, शॉर्ट्स के लिए पिक्साबे या पिक्सल्स पे जो वीडियोस अवेलेबल है, ठीक है, पिक्साबे या पिक्सल्स पे जो वीडियो अवेलेबल है, पिक्साबे डॉट कॉम या पिक्सल डॉट कॉम के ऊपर जो वीडियोस अवेलेबल है उसको हम यूज कर सकते हैं क्या, उसके ऊपर वॉइस ओवर कर सकते हैं क्या? देखिए आप डेफिनेटली कर सकते हो, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, पर वो आपका वॉइस ओवर इतना शानदार होना चाहिए कि काफ़ी अच्छा एंगेजमेंट आए। आप कोशिश कीजिए कि उसको उस, वो जो क्लिप्स आप निकालोगे ना उनको भी क्रिएटिव तरीके से यूज करो और आपके कुल मिला के व्यूज आ जाएंगे ना, एंगेजमेंट अच्छा आ जाएगा ना, तो आप जो है अच्छा खासा शॉर्ट फंड्स के लिए eligibility रख पाओगे, ठीक है। तो ये ठीक है, मतलब ये इसका सही आंसर मैं देना चाहूँगा, यस आप यूज कर सकते हो पिक्साबे या पिक्सल्स डॉट कॉम के जो वीडियोज़ है, फ्री वाले वीडियोज़ है, ठीक है, जो कि रॉयल्टी फ्री वीडियोज़ होते हैं, वो आप यूज कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगला जो सवाल पूछा गया है वो है, अगर हमारे शॉर्ट्स पर पहले से व्यूज़ आए हुए हैं, बहुत ज़्यादा व्यूज़ आए हुए हैं, तो शॉर्ट फंड मिलेगा या नहीं? ठीक है, ये सबसे ज़्यादा पूछा गया सवाल है जो कि कमेंट्स में आ रहा है कंटिन्यूसली कि भाई मेरे शॉर्ट के ऊपर साठ हज़ार है, मेरे के एक लाख हो चुके हैं, मेरे पे एक मिलियन हो चुके हैं, क्या मुझे मिलेगा, मेरे को शॉर्ट फंड मिलेगा? देखो पिछले 180 दिन के अंदर आपके जितने भी शॉर्ट वीडियोस के ऊपर अच्छे खासे व्यूज़ आए हुए हैं ना, तो ये सात तारीख यानी कि सात तारीख से लेकर के पंद्रह तारीख के बीच में, अगस्त की पंद्रह तारीख के बीच में आप लोगों को मेल आ जाएगा अगर आप लोग एलिजिबल हो, ठीक है। अब इसका देखो थ्रेशोल्ड तो कुछ नहीं था कि आपके वीडियोस अगर शॉर्ट वायरल गए हुए थे तब हम आपको देंगे। इन्होंने सिर्फ ये कहा है कि ओरिजिनल कंटेंट होना चाहिए और उसका परफॉर्मेंस इंगेजमेंट अच्छा होना चाहिए और हम आपको मेल भेज देंगे। तो जिन लोगों के भी पास्ट में शॉर्ट वीडियोस अच्छा परफॉर्म किए हैं, अच्छा व्यूज़ आए हुए हैं ऑलरेडी, वो सिर्फ वेट कर सकते हैं। और मैं उम्मीद करता हूँ, होप करता हूँ, आप लोगों के लिए दुआएं करूँगा कि आपको ये मेल आ जाए। और अगर आप में से किसी को भी मेल आ जाता है क्योंकि आपके शॉर्ट्स ऑलरेडी वायरल हो चुके हैं या हुए हैं, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर टैग कर देना या मुझे इंस्टाग्राम पर उसका स्क्रीनशॉट भेज देना ताकि मैं वीडियो बनाऊँ कि कैसा वो मेल आता है और कैसे उसको जो है आप अप्लाई कर सकते हो उस शॉर्ट फंड के लिए, ठीक है। तो I hope मैंने आपका ये क्वेश्चन का आंसर दे दिया। अगला अपन यहाँ पे क्वेश्चन लेते हैं जो कि सबसे ज़्यादा पूछा गया है, गेमिंग शॉर्ट वीडियोस फंड जीत सकते हैं क्या? जो Gaming Shorts है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो टीनेजर्स हैं वो Gaming Shorts बना रहे हैं।
कोई भी हेडशॉट हो गया यार, बहुत अच्छा अच्छा Gaming Shorts बना रहे हैं और उनके शॉर्ट्स के ऊपर अच्छे खासे व्यूज़ आ रहे हैं, ठीक है। तो मैं आपको एक चीज़ रिकमेंड करना चाहूँगा कि इनके ऊपर फंड मिल सकता है, यूट्यूब शॉर्ट फंड मिल सकता है इन गेमिंग शॉर्ट वीडियोस के ऊपर, पर आप अपना फेस दिखाओ। फॉर एग्जांपल ये वर्टिकल आप जो वीडियो बनाओगे तो उसकी आधी स्क्रीन पे आप अपना फेस दिखाओ और ऊपर वाली स्क्रीन पे आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग गेमिंग वाली चला सकते हो, ये ट्राई करो। बाकी अगर आपके गेमिंग शॉर्ट वीडियोस के ऊपर ऑलरेडी अच्छा खासा एंगेजमेंट है तो यकीन मानिए आपको शॉर्ट फंड का मेल आ जाएगा, आपको मिल जाएगा, क्योंकि यूट्यूब को जो व्यूज़ देगा, यानी कि जो ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ कमा के देगा, यूट्यूब उसको रिकग्नाइज करेगा, उसको फंड भी देगा और उसको मोनेटाइजेशन प्रोग्राम में भी ले लेगा। इतना मेरा एक्सपीरियंस कहता है, क्योंकि मैं पिछले आठ साल से काम कर रहा हूँ। आप अगर उसको व्यूज़ दे रहे हो तो वो आपको फ़ायदा ज़रूर देता है, ठीक है। I hope आपको आपका आंसर मिल चुका होगा गेमिंग चैनल्स शॉर्ट्स के रिगार्डिंग। मैं कहूँगा कि फेस भी आप यूज करो, आधी स्क्रीन पे फेस रखा करो, आधी पे ऊपर गेमिंग वाला रखा करो और पूरा वर्टिकल वीडियो बना करके शॉर्ट्स बना करके अपलोड कर दिया करो। ऑलराइट, तो यहाँ पे अगला हम क्वेश्चन लेते हैं, YouTube short fund countries eligibility, यानी कि कौन कौन सी जो है कंट्रीज के लिए एलिजिबल है और एलिजिबल नहीं है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे कम से कम जहाँ तक मुझे पता है सात से आठ कंट्री फिलहाल एलिजिबल है। मैं उनके नाम बता देता हूँ, Brazil, India, Indonesia, Japan, Mexico, Nigeria, Russia, South America, United Kingdom, United State, ठीक है। ये जो कंट्रीज यहाँ पे आप देख सकते हो कितनी हो गई, छः, आठ और दस, दस कंट्रीज फिलहाल एलिजिबल है। यहाँ पे यूट्यूब शॉर्ट फंड अवेलेबल है, इन लोगों को मिलेगा, इन कंट्रीज के लोगों को मिलेगा। बाकी इन्होंने लिखा है नोट में, we plan to expand eligibility to more countries and regions. तो जल्द ही जो है ये बाकी सभी कंट्रीज़ में भी लेके आएंगे, क्योंकि इतनी ज़्यादा कंट्रीज़ है, दो सौ छह से दो सौ छह तक हमारी कंट्रीज़ है, तो और भी ज़्यादा कंट्रीज़ में लेके आएंगे। बस आपको वेट करना होगा। जो लोग नेपाल से सवाल पूछ रहे थे कि भाई हमारे नेपाल में मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो फिलहाल तो भाई आपको नहीं मिल पाएगा, लेकिन जल्द ही आने वाले कुछ वीक्स के अंदर, फ्यू वीक्स या फ्यू, फ्यू मंथ के अंदर जो है ये नेपाल को भी ऐड कर देंगे, बाकी सभी कंट्रीज़ को भी ऐड कर देंगे, मेरा यकीन मानिए। तब तक आप जो है लॉन्ग वीडियोस बनाइए और यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम में अपने एक हज़ार सब्सक्राइबर चार हज़ार घंटे कंप्लीट करके उस मेन में यानी कि यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम में आने की कोशिश कीजिए। ऑलराइट, I hope कि आपको आपके क्वेश्चन का आंसर मिल चुका होगा। अगला जो सवाल सबसे ज़्यादा पूछा गया है वो है यूट्यूब शॉर्ट फंड के लिए न्यू चैनल बनाए या ओल्ड। देखिए दोस्तों, मेरा कहना तो यही होगा कि यूट्यूब शॉर्ट फंड पाने के लिए आप न्यू चैनल बनाओ या ओल्ड बनाओ, उन पे ओरिजिनल कंटेंट बनाओ, और मेरा रिकमेंडेशन है न्यू चैनल बनाओ, अच्छे से अच्छा बैनर, अच्छा लोगो, और केवल उसके ऊपर शॉर्ट अपलोड करो। ये भी बहुत ज़्यादा पूछा गया सवाल है, तो आपका जवाब मिल गया होगा कि न्यू चैनल बनाओ, बाकी आप ओल्ड पे भी काम कर सकते हो, ओरिजिनल कंटेंट पे आपको काम करना है। अगला सवाल जो पूछा गया है सबसे ज़्यादा वो है YouTube short monetization and YouTube short fund difference. देखिए तो इसमें जो डिफरेंस है ना, वो बेसिकली डिफरेंस ये है कि यूट्यूब शॉर्ट फंड जो है ना वो शॉर्ट क्रिएटर्स को दिया जा रहा है और वो उनका कोई फिक्स नहीं है कि किनको दिया जाएगा किनको नहीं दिया जाएगा। पर यूट्यूब जो मोनेटाइजेशन प्रोग्राम होता है ना, उसमें आप बाकायदा जा सकते हो क्राइटेरिया कंप्लीट करके, एक हज़ार सब्सक्राइबर चार हज़ार घंटे कंप्लीट करके आप इस प्रो, प्रोग्राम पार्टनर प्रोग्राम के लिए एलिजिबल हो सकते हो। फिर आपके वीडियोज़ के ऊपर व्यूज़ आते हैं, आपको डॉलर मिलते हैं। एक हज़ार व्यूज़ पे लगभग एक डॉलर मिलता है। पर शॉर्ट्स के ऊपर कुछ भी फिक्स नहीं है, उनका मन करेगा तो वो दे देंगे, नहीं मन करेगा तो वो नहीं देंगे। ठीक है, इसका आपको जवाब मिल चुका होगा। अगला जो सबसे ज्यादा सवाल पूछा गया है वो है YouTube short fund के लिए एडसेंस कैसे बनाएं। तो दोस्तों देखिए, एडसेंस वैसे आप बना सकते हो, सिंपली गूगल पे एडसेंस साइन अप कर सकते हो, आप गूगल पे सर्च करके एडसेंस के लिए साइन अप कर सकते हो। पार्टनर प्रोग्राम में जब जाते हैं तब भी आप साइन अप कर सकते हो। पर यहाँ पे मेरा कहना ये होगा कि आप सिर्फ शॉर्ट्स बनाने पर ध्यान दीजिए। जिस दिन आपके पास वो मेल आ जाए कि हाँ आपने इतना बोनस जीता है, मिनिमम सौ डॉलर से लेकर के मैक्सिमम टेन थाउजेंड डॉलर तक, तब आपको वहाँ पे एक बटन आएगा क्लेम करने का। उस क्लेम वाले बटन पे जब आप क्लिक करोगे तो वहाँ पे आपको एडसेंस साइन अप करने के लिए बोलेगा, तो वहाँ से आप साइन अप करना। तब तक आपको एडसेंस लेने की दिक्कत नहीं है, कोई जरूरत नहीं है। वरना सिंपली अगर आपको फिर भी एडसेंस साइन अप करना है तो आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं how to create an AdSense account, आप लोगों को जवाब मिल जाएगा। उस वीडियो को देख करके आप सीख सकते हो। अगला एक जनरल अवेयरनेस का एक क्वेश्चन भाई ने बोला था, उसको मैं बता देता हूँ कि हैकिंग अटैक्स बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे चैनल्स के ऊपर। तो यहाँ पे जब से ये shorts fund की अनाउंसमेंट हुई है उसके बाद से शॉर्ट चैनल्स जो है कंटिन्यूसली बन रहे हैं, वीडियोस बन रहे हैं, वीडियोस वायरल हो रहे हैं। अब लोगों को मेल आना शुरू होएगा कि आपने ये shorts fund क्लेम कर लो, जीत गए। सेम हूबहू मेल बना देंगे और जो हैकर्स है वो ऐसी मेल भेजा करेंगे कि आपने जो मतलब लगेगा लोगों को कि यूट्यूब की तरफ से मेल आया और आपको मेल भेज दिया जाएगा कि आप shorts fund जीत चुके हैं, पर आप वो उस पर क्लिक मत करना। इसलिए अवेयर रहना। ये बहुत अच्छा कमेंट था कि भाई आप अवेयरनेस अवेयरनेस भी दो लोगों को कि shorts fund के रिगार्डिंग जितने भी चैनल बनेंगे उनके साथ में हैकिंग अटैक्स भी उतने ज़्यादा बढ़ जाएंगे, तो सिक्योर रहना, सावधान रहना, अपने चैनल को बचाए रखना। अगला जो सवाल सबसे ज़्यादा पूछा गया है वो है शॉर्ट चैनल सर्च में कैसे लाए। देखिए दोस्तों, यूट्यूब शॉर्ट्स के लिए जो आप चैनल बनाओगे ना उसको सर्च में लाना बहुत जरूरी है। सर्च में आएगा तब आपके लिए बहुत फायदेमंद है, खुद भी सर्च करके देख पाओगे और दूसरे दोस्तों के रिश्तेदारों को भी दिखा पाओगे। तो आप नाम यूनिक रखो, अपने आप सर्च में आ जाएगा। ऐसा कॉमन नेम मत रखो, नाम यूनिक रखो। सोचो हजारों करोड़ों वर्ड्स हैं, कोई भी ऐसा वर्ड रखो, कोई भी दो तीन वर्ड का रख लो, एक वर्ड का रख लो, नाम बड़ा ही क्रिएटिव रखो, यूनिक रखो, आपका सर्च में आ जाएगा, सिंपल। ठीक है, इतना ही आपको करना है। और आपके वीडियोस के अंदर आपने उस चैनल के नाम का कीवर्ड जो है आपको डालते रहना है डिस्क्रिप्शन टैग वगैरह में, और वो आ जाएगा सर्च में, उसकी कोई दिक्कत नहीं है। अगला जो सबसे ज़्यादा पूछा गया सवाल है वो है Instagram reel videos, Facebook videos short में डाल सकते हैं और उनको shorts fund के लिए एलिजिबल है या नहीं। क्या मतलब रील्स के वीडियोस उठा करके, फेसबुक के वीडियोस उठा करके हम शॉर्ट्स में डालते हैं और वो वायरल हो जाते हैं, तो क्या हमें फंड मिलेगा? ठीक है, तो दोस्तों देखिए, इसके लिए आपको फंड नहीं मिलेगा क्योंकि वो रीयूज कंटेंट में आ जाएगा। आप मानो ना मत मानो, वो रीयूज कंटेंट में आ जाएगा। और यूट्यूब इसके लिए ऑलरेडी आपको बोल चुका है कि social media platform से वीडियोस उठा करके आप यहाँ पे नहीं डाल सकते। आप डायरेक्ट जो शॉर्ट का कैमरा होता है, जैसे आप एप्लीकेशन खोलते हो वहाँ पे जो प्लस का आइकन होता है इसके ऊपर क्लिक करते हो और वहाँ से जो शॉर्ट का कैमरा खुलता है और वहाँ से जो म्यूजिक होता है, वहाँ से जो सारे एलिमेंट्स हैं उनको यूज करके वीडियो बनाओगे ज़्यादा फायदा होगा और वहीं से आपको शॉर्ट फंड मिलने की ज़्यादा से ज़्यादा प्रोबेबिलिटी बढ़ेगी। अगला जो सबसे ज़्यादा पूछा गया सवाल है वो है कॉपीराइट म्यूजिक क्लेम आएगा शॉर्ट वीडियोज़ में या नहीं। तो दोस्तों देखिए, ये जो सवाल है ना, इसके ऊपर मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप अगर YouTube शॉर्ट एप्लीकेशन के अंदर, यानी कि हमारे जो ऐप यूट्यूब ऐप के अंदर से वो प्लस का आइकन पे आप क्लिक करते हो और फिर वहाँ से जो कैमरा ओपन होता है और उनका जो वहाँ पे म्यूजिक अवेलेबल है ना, उसको ही आप यूज कर सकते हो, वो फ्री है। पर उसके अलावा अगर आप एडिट कर रहे हो अलग से कोई अच्छा अच्छा पंजाबी गाना, हरियाणा गाना या कोई भी अच्छा गाना लगा रहे हो, ट्रेंड वाला गाना लगा रहे हो और उसको डालोगे तो उसके ऊपर म्यूजिक क्लेम आ सकता है, ठीक है, उसके ऊपर म्यूजिक क्लेम आ सकता है। दूसरा रहा कॉपीराइट वाली बात, तो कॉपीराइट वाली बात तो ऐसी है कि आप किसी और का कंटेंट डालोगे तो कॉपीराइट तो वो बंदा दे ही सकता है, क्योंकि सामने वाले के पास में मैच टूल के अंदर नोटिफिकेशन चली जाती है कि इस बंदे ने आपका कंटेंट यूज किया है और वो बंदा आपको कॉपीराइट दे सकता है। और कॉपीराइट क्लेम का मैंने आपको बता दिया, यानी कि म्यूजिक क्लेम का मैंने आपको बता दिया। ऑफिशियल म्यूजिक को यूज नहीं कर सकते, पर जो शॉर्ट एप्लीकेशन के अंदर जो म्यूजिक अवेलेबल है वो आप जो है यूज कर सकते हो। लास्ट में मेरी एक सलाह है जो मैं सलाह आप सबको देना चाहूँगा, वो सलाह ये है कि देखो दोस्तों, shorts fund के लिए काम करना बुरी बात नहीं है, आप शॉर्ट फंड्स के लिए काम कीजिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। पर जो सबसे बड़ी बात वो मैं आपको बताना चाहूँगा वो ये है कि आप यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम में आने की कोशिश करो और उसके लिए आपको एक हज़ार सब्सक्राइबर्स और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट करना पड़ेगा। ये अगर आप कंप्लीट कर लेते हो तो आप यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम में आ जाते हो और उसके बाद में आप व्यूज़ लेके आओ हज़ार, आपको एक डॉलर मिलता है, दो हज़ार, ऐसे करके आप जितने व्यूज़ लेके आओगे उतने ज़्यादा डॉलर मिलते हैं। एटलीस्ट आपको कुछ ना कुछ पैसा वहाँ पे मिल रहा होता है। पर यहाँ पे शॉर्ट्स में आप कितने भी व्यूज़ लेके आ जाओ, फिलहाल इसका कुछ फिक्स नहीं है कि कितना मिलेगा और कितना नहीं मिलेगा। तो मेरी सलाह यही है कि शॉर्ट्स बनाते रहो पर साथ में लॉन्ग वीडियोज़ भी बनाते रहो और यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम में आने की कोशिश करो। तो बस दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो में मैंने आप लोगों के सारे क्वेश्चंस को कवर किया। फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन रह चुका है तो कमेंट करके मुझे बता देना, मैं नेक्स्ट एक क्यू एन ए वीडियो बना दूंगा और आप लोगों के सारे क्वेश्चन को कवर करने की फिर से कोशिश करूंगा। बस दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। So till then, do what a normal cell does make difference and transfer this knowledge to another cell. Bye bye.